अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे। एक और लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद करता हूँ। आज हम सीखने वाले हैं Flask की एक और ऐप जो EDA करके हमें देगी, या आप ये कह लेंगे बेसिक plotting जो है हमें वो करके देगी। और Flask के थ्रू इस webapp को हम बनाने वाले हैं। Let's jump into it. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे मैं नई ऐप का नाम देता हूँ ज़ीरो टू, और नहीं बल्कि यहाँ पे नहीं देना, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे नाम देना zero two underscore E D A app. और यहाँ पे अब हम अपना हम अब अपना काम स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे बनाता हूँ जनाब ऐप डॉट पाई। सो पहली चीज़ यहाँ पे ऐप डॉट पाई के ऊपर जब हम काम करते हैं तो हमने यहाँ पे अपने कोड जो है वो लिखना स्टार्ट कर देना है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, कमेंट करता हूँ पहले इंपोर्ट लाइब्रेरीज। तो हमने सबसे पहले लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट नहीं, from Flask, from Flask import Flask and render templates, ठीक है। ये दो जो है हमने लाइब्रेरीज को इंपोर्ट कर लेना है। Flask क्या है, रेंडर टेम्पलेट्स क्या है, इसके बारे में हम देखेंगे, but before that we have to learn कि हमने क्या करना है। पांडास कर लिया, एंड नमपाई कर लिया, मैटप्लॉटलिब कर लिया, सीबॉर्न कर लिया, ये कुछ लाइब्रेरीज हमने यहाँ पे कर ली। अब हमने अगला काम क्या करना है, हमने यहाँ पे इंपोर्ट आईओ भी करना है, इंपोर्ट आईओ, और हमने इंपोर्ट बेस 64, ये कुछ लाइब्रेरी हैं जो हमने यहाँ पे स्टार्ट करनी है। सो, सबसे पहले आप अपना Flask की जो क्लास है उसको, उसके इंस्टेंस को जो आप क्रिएट करेंगे, यानी कि मैंने यहाँ पे app is equal to Flask underscore underscore name जो है ये लिख के स्टार्ट कर लिया। अब हमने क्या करना है, सबसे पहला काम करना है एक फंक्शन डिराइव करना है to load the data. So define a function to load the data. So उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लोड डेटा या कोई फंक्शन ऐसा डिराइव करेंगे जिससे डेटा जो है वो लोड हो जाए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ डिफाइन लोड डेटा, और ये जो इसने काम किया है इसकी बजाय हमने जो डेटा लोड करना है वो करना है S N S dot load data set, और हम यहाँ पे कोई भी डेटा लोड कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर लेता हूँ आयरस का data, which is very usual. आप आयरस के डेटा सेट को यहाँ पे लोड कर लेते हैं। फिर आप क्या करते हैं, define the function to plot the, define करेंगे the function to plot the data, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक फंक्शन ऐसे डिराइव करेंगे जिसके अंदर प्लॉट्स होंगे। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे प्लॉट और डीएफ का फंक्शन लगाते हैं, यहाँ पे सब प्लॉट्स आ गए, स्कैटर प्लॉट भी हमारा बन रहा है और उसका टाइटल भी आ गया। ये पास हमारे पास फिर इस तरीके से इसकी लेआउट बन जाएगी और इस इमेज को हम सेव भी कर सकते हैं। लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही हो गया है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, we can do different kind of techniques कि आप जितने भी किस्म के प्लॉट बनाएं उसको सेव करने का तरीकाकार भी रखें, एंड then उसको I O S I I O library को यूज़ करते हैं हम उसको डिफरेंट किस्म की जो इमेज है उसको फॉर्मेटिंग भी दे सकते हैं। And then we can also encode bytes object into base 64 which we need to return as this image, ताकि हम उसको फिर प्रिंट करवा सकें, ठीक है। फिर हमने राउट को डिफाइन करना और उसके लिए ऐप at the rate of app dot route जो हमने बेसिक ऐप के अंदर भी देखा था वो कर लेंगे। अब इसके बाद हमने क्या काम करना है, हमने बेसिकली अब, अब बताना है इंडेक्स अपना, और इंडेक्स के अंदर हमने डिफाइन करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे है लोड द डेटा सेट, हम क्या करेंगे, सबसे पहले लोड करेंगे डेटा को, ठीक है, and then plot the data, हम क्या करेंगे बी सिक्स फोर, ये जो हमारे पास एक इमेज है जो प्लॉट होगी हम उसको प्लॉट कर लेंगे। Then we have to return render template जो हमने index dot H T M L है वहाँ से इसको लेके आना है। इस वजह से हमने ये वाला जो render dot, index dot H T M L लिखी है। अब ये रेंडर जो टेम्पलेट से हम कर रहे हैं इसको रन करने के लिए हम क्या करेंगे, उससे पहले अगर हम मैं यहाँ पे एक फाइनल कमांड लिख दूँ, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास ये बेसिक सी एक ऐप जो है वो बन चुकी है। यहाँ पे राउट के बाद कॉलन नहीं आना, तो इस बेसिक ऐप में एक प्लॉट बनेगा जो हमें नज़र आएगा। इस कोड को मैं आपके सामने, अ, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ पे आप जाके, अ, रेपोजिटरी के अंदर देख सकते हैं। अब ये ऐप डॉट पाई मैंने बना दी है, but how what if I need to run this app. So उसके लिए हम क्या करते हैं, मैं इसको टर्मिनल को ओपन करता हूँ, लेट्स सी न्यू टर्मिनल, और यहाँ पे मैं सी डी इसके बाद ज़ीरो टू में जाता हूँ, या बल्कि ज़ीरो टू में जाने के बजाय मैं यहीं पे लिखता हूँ python ज़ीरो टू के अंदर जाके स्लैश यहाँ पे मैं लिखता हूँ app dot py, app dot py, ठीक है, ये मैं लिखता हूँ और लेट्स सी इसको हम रन करते हैं। तो ये हमारे पास थोड़ा सा टाइम लेगी रन होने में because this app contains, uh, different functions. और जैसे ये हमारे पास रन होगी, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास डिबगर पिन भी है, डिबगर एक्टिवेट भी है, कंट्रोल सी के साथ हम क्विट भी कर सकते हैं, यहाँ पे कंट्रोल क्लिक के साथ हम इसे रन भी कर सकते हैं। अगर आप गौर करें तो हमारे पास अभी भी hello world, hello world, how are you run हो के आ रहा है। रीज़न क्या है इसके पीछे, क्योंकि हमने यहाँ से इसको बंद नहीं किया हुआ था टर्मिनल के अंदर से जो हमने पिछली ऐप चलाई थी। मैं इसको अब रिफ़्रेश करता हूँ और ये हमारे पास टेम्पलेट नॉट फाउंड की एरर दे रहा है। टेम्पलेट नॉट फाउंड की एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि हमारे पास इंडेक्स का टेम्पलेट मौजूद नहीं है, index dot H T M L का टेम्पलेट नहीं है। तो अब हमने क्या करना है, यहाँ पे इस ऐप के फोल्डर के अंदर एक नया फोल्डर बनाना है, इसको नाम देना है टेम्पलेट्स, और इसके अंदर फाइल बनानी है जिसका नाम है इंडेक्स डॉट एच टी एम एल, ठीक है। अब इस इंडेक्स के अंदर जो भी हम लिखेंगे वो सारे का सारा वहाँ पे प्रिंट होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ समथिंग, सॉरी, मैं यहाँ पे छोटा सा कुछ इस तरीके से इसको रन कर देता हूँ। लेट्स सी हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ यहाँ पे आती है। मैं अगर इसको कंट्रोल एस करता हूँ और वापस अपने इसके ऊपर जाके इसको रिफ्रेश करते हैं, exploratory data analysis of the iris data set, तो ये हमारे पास आयरस डेटा सेट ये आइडिया आ गया। मैं यहाँ पे बोलता हूँ बल्कि इसको analysis of the iris data set. अब यहाँ पे हमने सोर्स ऑफ द इमेज को यहाँ पे प्रिंट करना है और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, लेट्स सी, यहाँ पे जो हमारे प्लॉट का यूआरएल है बेसिकली ये है ये वाला, ठीक है। बजाय इसके कि प्लॉट के यूआरएल को बनाएं, हम यहाँ पे इसको रखते हैं and then try to run this. ये हमारे पास प्लॉट बन गया, ठीक है। So this is how you can actually take the things from back end. ये बैक एंड है जो ऐप डॉट पाई है आपकी फाइल, इस बैक एंड से आप चीज़ों को उठाएंगे। जैसे मैंने ये वाली इमेज जब बन गई थी, इसको सिर्फ इंडेक्स एच टी एम एल के अंदर जहाँ पे ये इमेज का टैग आ रहा है उसको प्रिंट किया, और सिंपली ये जो B S, B sixty four image, ये सिक्सटी फोर इमेज जो हमने बनाई है प्लॉट से, ये बेसिकली हमने टेम्पलेट के अंदर प्रिंट की है। और ये जो फंक्शन, सॉरी, यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये वाला हमारा जो प्लॉट है उसको बिट्स बाइट्स के अंदर सेव कर रहा है। सो सिंपली आप ये कह लें कि ऐप के अंदर शो होने वाली इमेज के अंदर इसे सेव कर रहा है। And this is how you can plot one image. और अगर आप मल्टीपल प्लॉट्स भी चाहते हैं, you can create multiple plots as well. उसके लिए आप क्या करेंगे, let me show you once. मैं यहाँ पे ये वाले प्लॉट्स जो हैं, जहाँ पे एक बना था वहाँ पे मल्टीपल प्लॉट्स बनाने की मैं कोशिश करता हूँ, and then we will see कि हमारे पास क्या होता है। सो, मैंने क्या किया है, यहाँ पे सब प्लॉट बनाए हैं, ठीक है, बारह बाई बारह के अंदर टू बाई टू के चार प्लॉट यहाँ पे बन गए हैं, ठीक है, और डेटा के अंदर से ये प्लॉट बन गए हैं डिफरेंट किस्म के, और ये इनकी लेआउट है। यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से थोड़ा सा रख दिया है, and then we can say कि हमारे पास यहाँ से इस तरीके से अगर हम इसको बनाते हैं, लेट्स सी कि हमारे पास ऐप के अंदर क्या शो हो रहा है। अगर एरर आई देन वी विल सी, तो ये हमारे पास चार प्लॉट्स आ गए, ठीक है, बजाय एक के चार प्लॉट्स आ गए। और आप यही काम प्लॉटली के साथ भी कर सकते हैं। So this is how you can actually create an EDA kind of app. आप इसके अंदर कोई भी फंक्शनैलिटी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल बेसिक ऐप आपको इस वजह से बना के दी ताकि आपको समझ आए। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें जब आप हमें सुन रहे हो, क्यों, उसकी रीज़न क्या है। That helps us to grow in this channel and bring more videos for you. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।